हलो प्यारे बच्चो जैसा आप सभी जानते हैं कि पूरे विश्व के अंदर कोविड नाइन्टीन जो कोरो नाम हमारी फैली हुई है उसकी वज़े से सभी संस्थान स्कूल कॉलेज बंद पड़े हैं तो उसे में आपके बचाओ के लिए भी और तन जिससे आपकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चलती रहे उसी के लिए ओनलाइन क्लासिज की सुरुवात की जा रही है ताकि आपकी पढ़ाई सुचारू रूप से चलती रहे इसी कड़ी में आज मैं सुभास चंदर आपक नाइंथ क्लास की साइंस की सुरुवात करने जा रहे हैं तो इसमें हम अपना पहला अध्याए जो हमारे आसपास के पदार्थ के नाम से है उसकी सुरुवात करेंगे जिसमें पदार्थ के बारे में पढ़ा जाएगा उसके बारे में भी पड़ा जाएगा तो आप सभी ने क्या करना है जो काम आपको कराया जाएगा उसको डेली रूटीन में नियमित रूप से अपनी कॉप्पी में भी उतारना है और साथ में उसको याद भी करते रहना है जब तक स्कूल नहीं लगते उसमें भी आपकी सेफटी है आपकी सुरक्षा के लिए ऐसा किया जा रहा है ताकि आप सुरक्षित रहें सुवस्त रहें तो आज हम बात करेंगे नाइन्थ क्लास में हमारे रसाइन विज्ञान के चैप्टर हमारे आसपास के पदार्थ की बच्चो इस पार्ट के अंदर हम जैसे नाम बता रहा है हमारे आसपास के पदार्थ तो पदार्थ की बात करेंगे कि हमारे आसपास कौन-कौन से पदार्थ पाए जाते हैं और अगर वो पदार्थ हैं तो उन्हें पदार्थ कहते क्या हैं क्यों हैं पदार्थ क्या होते हैं पहले बात करते हैं कोई भी वस्तू जो स्थान घेरती है और जिसका द्रव्यमान होता है उसे पदार्थ कहते हैं क्लास्रूम की बात की जाती है कि आप अपनी कख्षा में देखते हो कि कुर्सी रखी हुई है मेज रखी हुई है बेंचों के उपर आप बैठे हुए हो चोक रखे हुए हैं जिसकी सायता से द्यपक ब्लैक बोर्ड पे काम कराता है ब्लैक बोर्ड है आपके सामने तो आप द उठाके देखा जाए तो उनके अंदर ये जो बात की हमने दूसरा वर्ड लिखा है इसमें दूसरा सब्द लिखा है द्रव्यमान कि उनमें वजन भी होता है द्रव्यमान भी होता है इसका मतलब क्या हुआ ये सभी वस्तवें किसमें आ जाएंगी पदार्थ के अंदर आ जा कि अधिम खुद हम बैठे क्लासरूम के अंबर हैं बच्छों की बात करें या अपनी बात करें तो हमारे अंदर भी क्या रहेगा ये दोनों ही गुड मिलेंगे इसका मतलब क्या होगा कि हम भी किस उसमें आ जाएंगे पदार्थ की स्रेणी में आ जाएंगे दूसरी बात आती है कि कोई भी पदार्थ हो बिल्कुल छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है तो एक लाइन लिखी है कि पदार्थ जो होगा वो छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है किसी भी पदार्थ की बात करें हम या ब्लैक बोर्ड की बात करें चाहें मेज की बात करें वो लकडी से तो बनी होती है लेकिन उस लकडी के अंदर भी उस लकडी के ही छोटे-छोटे कन होते हैं तो ये कनो की बात आ जाती है कि जो कन किसी भी पदार्थ कार निर्मान करते हैं उसको बनाते हैं उन में क्या-क्या गुन पाए जाते हैं पहले हमने पदार्थ की बात की, कि पदार्थ होता क्या है, उसके बाद हमने उधारण दिये, अपने आसपास आप देखते हो, सब ही वस्तों हैं, वो पदार्थ के रूप में ही हैं, वो पदार्थ हैं, तीसरी हमने बात की, कि पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है, अब हम कि इन कणों के अंदर क्या गुण धरम होते हैं कणों के गुण धरम हमने आपको ये बता दिया कि पदार्थ कणों से मिलकर बना उतता और वो छोटे-छोटे कणों होते हैं तब ये जाके किसी पदार्थ का निर्मान होता है उसके बाद बात करते हैं कि कौन-कौन से गुण नंबर वन पर बात करें कि पदार्थों के बीच कणो के बीच रिक्त स्थान होता है कि कणो के बीच रिक्त स्थान होता है इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी पदार्थ है वो कणों से अगर बना है तो वो कण आपस में जुड़े हुए है तो वो कण जो जुड़े होंगे लेकिन उनके बीच में फिर भी क्या मिलेगा रिक्त स्थान पाये जाता है जगे मिलती है इसको कैसे समझाया जा सकता है कि हम एक गिलास में पाणी लेते हैं और उसके अंदर चिन्नी या नमक डाल देते हैं जब उसको गोड़ा जाता है तो आप देखते हो कि ना तो वो चिन्नी के कण और ना ही नमक के कण वहाँ दिखाई देते हैं बल्ואकि एक गोड एक विलियन त्यार हो जातता है जिस को हम पाणी चिन्नी पानी या फिर नमक पाणी का गोड बोल देंगे या विलियन बोल देंगे तो वो कण गए कहां वो चिन्नी के काण या फिर वो नमक के कण कहां गए तो हम कह सकते हैं कि वो कण उस जल के अंदर उस पाणी के अंदर mix-up हो गए गुल गए अब वो अगर उस पाणी के अंदर चले गए तो अपनी जगह उन्होंने कहीं न कहीं बनाई होगी तो यह दरसाता है कि जो पानी जो पदार्थ है उसके जो कण है उनके बीच में रिक्त स्थान था जगय थी जिसको किस ने कवर किया चिन्नी ने या फिर नमक के कणों ने उस जगय को अपनाया तो इसलिए कहते हैं कि कोई भी जो पदार्थ होगा उसके कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है दूसरी बात करते हैं कि जो कण होते हैं निरंतर गती सील होते हैं कि जो पदार्थ के कण है वो एक जगय से दूसरी जगय लगातार चलते रहते हैं अब हम बात करें इसमें हम उदारन दे सकते हैं लाल द्वाई के बारे में आपने सुना हुआ है अब जो लाल द्वाई होती है उसकी छोटे से कण छोटा सा क्रिश्टिल जो होता है वो पा मतलब क्या हुआ कि जो लाल दुआई है जो पोटासियम परमेगनेट है उसके कण वो एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक पहुंच गए जो यह दरसाता है कि पदार्थ के जो कण होते हैं वो लगातार एक जगह से दूसरी जगह चलते रहते हैं हम इसमें और भी दारन दे सकते हैं हम कह सकते हैं खाना बनाया जाता है घरों के अंदर तो उसकी सुगंद आपको बाहर तक आ जाती है उस गरम खाने की कि वो कितना अच्छा बना हुआ है बहुत अच्छी सुगंद आ रही है तो वो भी दरसाएगा कि कण जो है वो निरंतर गति सील रहते हैं तीसरी बात करते हैं हम इसी में कणों के गुंद धर्मों के अंदर है कि जो कण होते हैं उनमें आकर्शन होता है कि जो पदार्त के जो कण है वो जो पदार्त का निर्मान कर रहे हैं उनको बना रहे हैं उनके अंदर आपस में आकर्शन होता है आकर्षन कोई ना कोई बल काम करता है जिसकी वज़य से वो जुड़े होते हैं आप देखते हो दुकानों पे लोहे का काम होता है उस पे थोड़े की चोट की जाती है तो जैसे उस पे चोट मारते हैं तो जो लोहा होता है वो फैल जाता है उसकी पतली परतें बन जाती है ले हुआ है अगर अगर हम रबड को खेंचने की कोशिश चाती यह है इसका मतलब यह उता है कि कुछ कंडों के अंदर आकर्शन जादा वोता है यसलिए वह बिल्कुल बिखरेंगे नहीं शानल में जुड़े ही रहेंगे कुछ कढ़ों में आकर्शन कम होता है वो और फैल जाती है ऐसे ही गुबारे के अंदर आप देखते हो गैस बरी होती है, हवा बरी होती है जब उश को फोड़ दिया जाता है तो वो गैस कहां चली जाती है वाईयू के अंदर समावेशित हो जाती है फैल जाती है तो उसके कणों के बीच में जो आकर्षन है वो और भी कम रहेगा जिसमें आकर्षन ज़्यादा होता है उस पदार्थ के अंदर कण आपस में जुड़े रहते हैं अब सुरुवात करते हैं पदार्थ की अवस्थाओं की पदार्थ के बारे में हमने पड़ा कि पदार्थ क्या रहता है क्या होता है उसके बाद पदार्थ को ही हम दो तरीके से दो रूप से अलग-अलग बागों में बांट सकते हैं एक होता है भोतिक रूप और दूसरा होता है रासाइनिक रूप भोतिक रूप का मतलब होता है कि पदार्थ को देख कर पहचान करना कि आपके सामने कोई वस्तु रख दी गई है उसकी पहचान करने हैं आपने आप उसका रंग देखके पहचान कर सकती है उसका रूप उसका आकार देखके पहचान कर सकती है तो ये भोतिक रूप हो जाएंगे रसाइनिक रूप होता है कि पदार्थ किरिया करके क्या कोई नया पदार्थ बना रहा है किसी से किरिया कर रहा है या नहीं कर रहा है तो वो रासाइनिक रूप रहेगा आपकी 9th क्लास के अंदर आप पड़ोगे भोतिक रूप या भोतिक अवस्थाइं किसी भी पदार्त की कौन-कौन सी होती है तो इसमें हम भोतिक रूप में बात कर रहे हैं पदार्त की उत्ती हैं वो पांच अवस्थाओं की बात की जाती है नंबर वन ठोस अवस्था दूसरी द्रव अवस्था प्रवस्था आइस यहांद अवस्था टूसरी ग्यासवस्था चाथि प्लाजम और पांच अवस्थाओं प्रश अवस्थाओं कि Annashter i I am जड़ भाजंचर प्लाजमा और बोस्-आयनश्टीन कंड़नसेट इसका नाम बताता है कि जो साइंटिस्ट था और उन्होंने इस अवस्था को इसकी अवस्था की पहचान कराई, उनके नाम पर ही रख दिया गया बोस आइंस्टीन कंडन से, हम इस साल, इस क्लास के अंदर बात करेंगे, ठोस अवस्था की, द्रव अवस्था की और गैसी अवस्था के बारे में, तो पहले बात करते हैं, ठोस अवस्था क्या होती है, क्या पहचान होती है, कि कोई पदार्थ ठोस है, कौन-कौन से गुन पाए जाते हैं, इसी में नमबर वन बात लिखेंगे कि ठोस अवस्ता क्या होगी, इनका निश्चित आकार और निश्चित आयतन होता है, आप अपने आसपास बहुत से उधारण देखते हो, आप कुर्सी की बात अमने अभी की थी, मेज की बात अमने अभी की थी, या चोक की बात अमने अभी की थी, तो आप देखते हो कि उनका आकार नहीं बदलता जैसा आकार दिया हुआ है वो वैसा का वैसा ही रहता है उनका जो द्रव्यमान है जो आयतन है उनका वो वैसा का वैसा ही रहता है उतना ही है यह नहीं है कि वो यहां तो आपने एक गिलास ले लिया वो गिलास है दूसरी जग तो अगर कोई ऐसा पदार्थ है तो उसको हम क्या बोल देंगे थोस बोल देंगे कि वो क्या है थोस है दूसरी बात करते हैं इसी में कि कणों की बात की थी अभी हमने शुरुवात में कि पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है तो अगर ये थोस की बात कर रहे हैं ये भी पद कणों के बीच जो आकर्शन बल होगा जादा होता है अब अगर बात करें ये कण दिया हुआ है ये कण दूसरे कण से अच्छी तरह जुड़ा होगा तीसरे कण से अच्छी तरह जुड़ा होगा ऐसे ही आपस में जुड़े होंगे और कणों के बीच में जो रिक्त स्थान होगा वो नगन्य हो जाएगा बहुत कम हो जाएगा तो ये पहचान रहेगी थो सवस्था की तीसरी सी में बात करें अगर आकर्शन बल जादा सक्तिसाली है कणों के बीच में रिक्त स्थान कम है तो उस हिसाब से उनका संपीडन भी क्या हो जाएगा वो कम हो जाएगा अगर उनके उपर दबाव डाला जाए तो दबाने पर बिल्कुल भी नीचे की तरफ या यह कहें कि वो बिल्कुल भी कम नहीं होंगे या दबाव में नहीं आएंगे कैसे संपीडन बोलते हैं उसको संपीडन कम होता है गुबारे की बात करते हैं गुबारे को दबाया जा सकता है संपीडित किया जा सकता है क्योंकि वह दूसरी यवस्त्ता में आएगा कि उसको इसके बीच में जो कणों के बीच में गैप है जोogen minutes रेकिन की बात करते हैं कि इसलिए उनका संपिडन नगन्या रहेगा बिलकुल ही कम रहेगा अगर हम मेज के उपर दबाव डालते हैं तो ऐसा नहीं है कि मेज धरादल पे जमीन पे चली जाएगी वो वही की वही रहेगी क्यों क्योंकि वो थोस है दूसरी अवस्था की बात करेंगे हम इसी में द्रव अवस्था द्रव अवस्था से पहले यहीं घोस में हम एक दो क्वेस्चन की बात कर लेते हैं आपके सामने बात आता है स्पंज की बात आ जाती है कि स्पंज जो है उसको दबाया जा सकता है अब अब हमने बात की कि इनका संपीडन नहीं होता है संपेडन कम होता है तो जब स्पंज को दबाया जा सकता है तो क्या वो ठोस होता है बिल्कुल वो ठोस होता है लेकिन स्पंज के जो कणा अपस में जुड़े होते हैं उनके बीच में जो जगे रह जाती है उसमें हवा बर जाती है वाईयू बर जाती है तो जब उसको दबाया जाता है तो वो वहाँ से बाहर निकल जाती है अब देखते हो कि उस sponge क्या होगा वो थोड़ा दब तो जाएगा लेकिन उसकी ऐसा नहीं है कि उसकी आकरिती बिल्कुल ही बदल जाए तो वो भी ठोस में आ जाएगा इसी तरह हम rubber band की बात करते हैं rubber को खीचा जा सकता है और उसकी आकरिती बदल जाती है तो क्या वो भी ठोस होता है वो भी ठोस में ही रहेगा सिरफ बल लगाने पर उसकी आकरिती में तो बदला आवाता है लेकिन जैसे ही बल को छोड़ा जाता है जो rubber band है जो rubber होगी वो अपनी वास्तिष्थिती के अंदर वापिस आ जाती है तो ये ठोस के गुणों के बारे में दरसाता है उसके बाद बात आती है द्रव अवस्था की तो पहली यही बात है जो हमने ठोस में लिखा है जैसे इसमें लिखा कि इनका निश्चित आकार और निश्चित आयतन होता है द्रव की बात करेंगे इनका निश्चित आयतन होता है परंतू निश्चित आकार नहीं होता कि जिस भी कंटेनर की बात करें किसी गिलास की बात करें जिस माध्यम में इन द्रवों को रखा जाते हैं इन पदार्थों को रखा जाते हैं उसी की आकरिती ले लेती हैं आयतन की बात करते हैं जैसे गिलास में गिलास पानी लेते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ वो एक गिलास ही पानी है द्रव है उसका आयतन तो एक गिलास ही है लेकिन जैसे उसको बाल्टी के अंदर या बकट के अंदर डालेंगे तो रहेगा तो एक ही गिलास लेकिन उसकी जो जाएगी वो गिलास जो पानी है वो जमीन के उपर फर्स के उपर फैल जाएगा दूसरी बात आ जाती है इसी में कि कणों के बीच में कि आकर्शन कि बल कम होता है कि जो कण है जिससे मिलकर द्रव बना होता है उनके बीच में आकर्शन बल कम रहता है रिक्त स्थान थोड़ा जादा हो जाता है तो रिक्त स्थान जादा रहेगा और आकर्शन बल कम रहेगा यही वजह होगी जिसके कारण इन में जो संपीडन होगा वो थोड़ा थोड़ से जादा हो जाएगा इनको थोड़ा दबाया जा सकता है बात कर लेते हैं तो तिसरा पॉइंट दरवावस्था में ही बात कर रहे हैं कि जो इनका संपीडन है किया जा सकता है संपीडन का मतलब इनको बल लगा कर दबाया जा सकता है अब दबाया क्यों जा सकता है क्योंकि इनके कणों के बीच में जो आकरशन बल है वो कम होता है और रिक्त स्थान भी होता है अब जगए अगर कणों के बीच में दी गई है तो उनको बड़े अराम से संपीडित किया जा सकेगा अब हमारे तीसरी अवस्था आ जाती है गैस अवस्था तो पहले में हमने बताया कि निश्चित आकार भी होता है और निश्चित आयतन भी रहेगा दूसरे में हमने बताया द्रव अवस्था के बारे में कि निश्चित आयतन होता है लेकि निश्चित आकार नहीं होता जैसे उसमें दूद की बात करें जल की बात करें वो भी द्रव अवस्था में हो जाती है तीसरी हम बात करते हैं गैस सवस्था की इसमें जो पहला पॉइंट रहेगा वो यही रहेगा कि इनका ने तो निश्चिताकार होता है और नही निश्चित आयतन होता है कि एक जगय के अंदर थोड़ी गैस भी डाली जा सकती है और जादा गैस भी डाली जा सकती है तो वो आयतन से संबंदित होगा कि निश्चित आयतन नहीं होता आकार की बात करें गुबारे में हवा बरी जाती है तो थोड़ी अवा बरेंगे उसकी अकृती कुछ और होती है, जादा बर देंगे तो उसकी अकृती में बदलावा जाता है, उसको प्रेस कर देंगे तो उसकी अकृती बदल जाती है, तो इसलिए लिखा गया है कि नै तो निश्चित आकार होता है और ना ही निश्चित आयत होता है द्रव में जो अकर्षन बल है वो थोड़ा कम हो जाकता है यहां जो कणों के बीच में अकर्षन बल होगा नगन्य होता है बिलकुल कम होता है जब अकर्षन बल नहीं होगा तो इसका मतलब जो होगा कण दूर दूर फैले रहेंगे उनके बीच में जो रिक्त स्थान है वो जादा रहेगा तीसरा इनको सम्पीडित किया जा सकता है घरों में देखते हैं LPG के स्लेंडर लगे हुए हैं खाना बनाने के लिए रिसोई में LPG का मतलब होता है द्रवित पेट्रोलियम गैस कि वहां गैस को ही स्लेंडर के अंदर डाला जाता है दबाव डालके compress करके अच्छी तरह उसको सम्पीडित करके द्रव अवस्था में परिवर्तित करने के बाद स्लेंडर में उनको बरा जाता है तो इसका मतलब क्या हुआ वहां गैस को सम्पीडित किया जा सकता है को दबाव डालके सम्पीडित किया जाएगा तो यह जाएगा गैस अवस्था के बारे में गैसों में आप उदारन दे सकते हो ओक्सिजन गैस के बारे निश्चित होता है और नहीं उनका आयतन निश्चित होता है तो हमने पदार्थ पड़ा और पदार्थ की अवस्थाओं के बारे में पड़ा कि पदार्थ की तीन अवस्थाइं हैं कौन-कौन सी हैं ठोस द्रव और गैस अवस्था आपने देखा कि ठोस अवस्था के अंदर जो कण उत्ते हैं वो बिलकुल नजदीक नजदीक पाए जाते हैं द्रब अवस्था में आपने देखा कि जो कण है वो थोड़े दूर मिलेंगे गैस अवस्था के बारे में आपने देखा कि जो कण है वो बहुत दूर-दूर मिलेंगे तो यह तिन्नों थोस द्रब और गैस के बारे में उनके गुणों के बारे में आपने इस वीडियो के अंदर देखा तो इसमें बच्चे ध्यानसेंज को देखें पढ़ें और अपने नोट्स प्रिपेर करें झाले हैं झाले हैं झाले हैं झाल झाल